हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ poha ki recipe. तो बोलेंगे पोहा बनाना तो सभी को आता है, लेकिन मैंने जो तरीके से बताया है ना, उस तरीके से आपको ये चिपचिपी स्टिकी नहीं बनेगी। तो चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को और भी आसान तरीके से। तो यहाँ पर आपको प्याज काट लेना है। पोहा बना रहे हैं और मैंने जिस तरीके से इस रेसिपी को बनाया है उसमें आपको टमाटर भी लगेगा और प्याज भी लगेगा। ये दोनों चीज़ों को आपको काट लेना है, बस इतना ही मेहनत है, इससे ज़्यादा मेहनत नहीं है इस रेसिपी को बनाने में। तो यहाँ पर मैं प्याज की इस तरीके से लंबे स्लाइसेस में काट लिया है और टमाटर को ज़्यादा बारीक नहीं करना है, लेकिन प्याज से थोड़ा सा छोटा छोटा करना है। ऐसे एक बार साइड वाले को निकाल देना है जो नीचे का होता है, और उसके बाद ऐसे एक बार कट लगाना है। ऐसे हो गया ना छोटे छोटे पीस। अगर टमाटर बड़ा साइज़ का है तो दो कट लगा दें, टमाटर का ज़्यादा बड़ा पीस नहीं रखें। तो यहाँ पर टमाटर प्याज काटने के बाद हमने प्याज और टमाटर को जिस तरीके से बड़े बड़े काटे हैं ना, उसी तरीके से मिर्ची को भी ऐसे ही कट लगा देंगे रफली। और मैंने ये वाला पोहा लिया है, ये देखिए, ये जो पतला वाला होता है ना, ये वाला है। तो इसको ज़्यादा देर भिगो कर या धो कर नहीं रखते हैं। और पोहा भी सही बने, सॉफ्ट बने, स्टिकी नहीं रहे लेकिन सॉफ्ट रहे, तो उसके लिए यहाँ पर जो तरीका है वो ये देखिए। आपको थोड़ा थोड़ा पानी लेना है हाथ में इस तरीके से और पोहे को भिगोना है। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, बस इतना में ही हो जाता है। बाकी पानी कम लगेगा ना तो हम बाद में यूज कर लेंगे पानी। तो वीडियो को देखिए आप, पैन गरम करेंगे, पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया है, आपको जो पसंद हो, आप जो तेल खाते हैं ना, कोई भी तेल इसमें ले सकते हैं, घी में भी बना सकते हैं। प्याज इसमें डालेंगे और प्याज को हमें भूनना है। साथ में मैं मिर्ची को भी डाल देती हूँ। मिर्ची और प्याज को अच्छे से भूनना है आपको। जब आप पोहा बनाते हैं तो मिर्ची और प्याज को क्रिस्पी करके एकदम कलर चेंज हो जाता है ना, वैसा भूनना है। अगर वो कच्चा रहेगा तो आपका पोहा का स्वाद ख़राब हो जाएगा। यहाँ पर इस बात को आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर देखिए प्याज का कलर बिल्कुल ऐसा हो गया। इतना ही आपको प्याज को पकाना है, कच्चा नहीं रखना है। इसके बाद इसमें पोहे डाल देने हैं। वीडियो का पूरा देखिए। लास्ट में मैंने और भी इंग्रेडिएंट डाले हैं जिसके डालने से पोहा इतना ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा कि बड़े बच्चे सभी को पसंद आएगा। अगर आप पोहा नहीं खाते हैं फिर भी आप पोहा खाना पसंद कर देंगे। तो उसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। इसको अच्छे से मिलाएंगे, उसके बाद इसमें थोड़े थोड़े करके मसाले वगैरह सब डाल देंगे। तो मसाले में मैं यहाँ पर पहले टमाटर डाल देती हूँ और उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, स्वाद अनुसार नमक वगैरह डालेंगे और मसाले डालेंगे। तो इस रेसिपी को बनाने में टमाटर को पहले से आपको पकाना नहीं है, टमाटर को इसी तरीके से ऊपर से डालना है। इसे टमाटर का जो खट्टापन है वो बना रहता है। तो यहाँ पर हल्दी डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे और थोड़ा सा मिर्ची डालेंगे, क्योंकि हमने पहले भी हरी मिर्च डाली है, ज़्यादा तीखा हो जाएगा, थोड़ा सा डालें हैं। उसके बाद यहाँ पर एक तिहाई चम्मच नमक डाल देंगे और बस इसको अच्छे से मिक्स करना है। हल्के हाथों से मिक्स करें, आँच को यहाँ पर कम करके रखें, मीडियम से भी थोड़ा सा कम होता है ना, उतना कम कर दें, लो फ्लेम कर दें और इसको अच्छे से इस तरीके से मिलाते रहें।
एक से दो मिनट तक आपको अच्छे से इसको मिक्स करना है। Poha नीचे से पकते भी रहेगा, जो उसका पानी है वो ड्राई भी होते रहेगा और मसाले भी अच्छे से मिक्स होते रहेंगे। थोड़ी देर में आपका poha का कलर ऐसा हो जाएगा, मतलब सभी मसाले अच्छे से मिल जाएंगे उसके में। तो उसके बाद यहाँ पर क्या करेंगे, थोड़ा सा चीनी डालेंगे। ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट है, मैंने इस तरीके से बनाया है, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। और यहाँ पर हल्का सा खट्टापन है तो उसके लिए थोड़ा सा नींबू का रस डालेंगे। यहाँ पर दो चम्मच करीब नींबू का रस इसमें डालेंगे। इसी सीक्रेट का मैं बात कर रही हूँ। अगर आप poha बनाते हैं उसमें थोड़ा सा चीनी और नींबू डालते हैं तो poha का स्वाद बिल्कुल अलग सा हो जाता है, एकदम चटपटा सा बनेगा। और ऊपर से चम्मच से नाप के ऐसे दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस नीचे से जो poha है वो ज़्यादा नहीं सूख जाए इसीलिए थोड़ा सा पानी इस तरीके से डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद इसको ढक कर एक मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। गैस को बिल्कुल कम करके रखें। तो ये तरीका है बनाने का। अगर आप मेरे तरीके से ये टमाटर वाला poha बनाते हैं तो एक बार इस तरीके से बनाइएगा, उसमें थोड़ा सा चीनी डाल दीजिएगा, उसका स्वाद बिल्कुल अलग हो जाता है। रेसिपी वही है, मसाले वही है, बस बनाने का तरीका थोड़ा सा अलग है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है इस तरीके से बनाएंगे तो। यहाँ पर मैं आपको फिर से चला के दिखाती हूँ। देखिए हमारा जो poha है वो बिल्कुल अलग-अलग है, ज़रा सा भी वो आपस में चिपका हुआ नहीं है। ये देखिए, और कलर भी, सभी मसाले भी अच्छे से मिक्स हो गया है एक एक दाने में। poha भी बिल्कुल अलग-अलग सा है। तो यही तरीका है बनाने का जो मैंने आपको बताया है कि पानी को आप इसी तरीके से डालें। अगर आपका poha मोटा वाला है, एक आता है ना थोड़ा सा मोटा वाला, तो उसको आप फिर धोकर पूरा पानी डाल के धोकर थोड़ी देर के लिए साइड में रख दें। लेकिन अगर ये वाला poha बना रहे हैं इसको इसी तरीके से बनाएं, नहीं तो आपका जो poha है वो बिल्कुल स्टिकी, वो खिचड़ी जैसा बन जाता है, तो अच्छा नहीं लगता है स्वाद। गैस को बंद करेंगे। चलिए मैं आपको प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ कि हमारा जो poha है वो कितना ज़्यादा यम्मी बना है। तो आप एक बार इसको ज़रूर बनाइएगा मेरे तरीके से। ये देखिए है ना, सभी पोहे के दाने अलग-अलग हैं और बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। अगर आपके पास धनिया पत्ता है तो वो इसके ऊपर से डाल दें, वो इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। मैं यहाँ पर मिर्ची रख देती हूँ, जिसको तीखा पसंद है वो ऐसे मिर्ची ऊपर से खा सकते हैं। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट, यम्मी और बहुत ही झटपट बन जाने वाला नाश्ता है। अगर आप poha नहीं खाते हैं तो एक बार मेरे तरीके से poha को बनाइए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।